हेलो दोस्तों, मैं हूं युवराज, स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे reliance petrol pump dealership की। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको step by step complete information दूंगा कि कैसे आप reliance petrol pump की dealership ले सकते हैं, कैसे इस petrol pump को ओपन कर सकते हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी और इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा reliance petrol pump का, और इसमें kitni investment होगी, कितना पैसा लगेगा आपका और इसके लिए कितनी जगह की रिक्वायरमेंट होगी, और तो और इसको आप कैसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं इस reliance petrol pump की dealership के लिए। सारी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा। इस reliance petrol pump की dealership के बारे में आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन दूंगा, स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कि कैसे आप इस reliance petrol pump की dealership ले सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं reliance petrol pump dealership के बारे में। दोस्तों, मुकेश अंबानी की ये reliance petrol pump industry Bharat में पॉपुलर ऑयल इंडस्ट्री में से एक है और reliance इंडस्ट्री की जो सर्विस है वो इंडिया में नंबर वन सर्विस प्रोवाइड करती है। और दोस्तों, reliance इंडस्ट्री का जो कस्टमर बेस है वो भी इंडिया में बहुत ज़्यादा है। दोस्तों, आज पूरे इंडिया में reliance के बहुत ज़्यादा petrol pump हैं और दोस्तों, कंपनी अपना नेटवर्क बढ़ाना चाहती है और आपके लिए ये बहुत अच्छा मौका है, सोर्स ऑफ इनकम है। आप इस dealership के लिए अप्लाई कर सकते हैं और dealership के लेने के बाद आप इससे अच्छी इनकम भी ले सकते हैं। दोस्तों, इस reliance petrol pump की dealership के लिए कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कंपनी के रूल है जो इस तरह है कि वो भारतीय नागरिक होना चाहिए और उसकी उम्र 21 से 55 साल की होनी चाहिए और क्वालिफिकेशन जो मिनिमम है वो टेंथ पास होना चाहिए और उसके पास एक अच्छी लैंड ज़मीन हो जो कि रोड के ऊपर या फिर नेशनल हाईवे से लगती हो और उसके जो डॉक्यूमेंट है वो भी सभी कंप्लीट होने चाहिए। दोस्तों, अब बात करते हैं कि इसके लिए कितनी ज़मीन चाहिए होगी। अगर आप इसको स्टेट लेवल या नेशनल हाईवे पर ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए 1200 स्क्वायर मीटर से लेकर 1600 स्क्वायर मीटर के बीच होनी चाहिए। और अगर आप इसको सिटी में खोलना चाहते हैं तो इसके लिए आपको रिक्वायर होगी 800 स्क्वायर मीटर से लेकर 1000 स्क्वायर मीटर तक। और जो डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगी उसमें Aadhaar card, PAN card, voter card और एड्रेस प्रूफ होना चाहिए, बैंक की पासबुक कॉपी, मोबाइल नंबर और जो प्रॉपर्टी है उसके भी डॉक्यूमेंट होने चाहिए। और अगर आप ज़मीन किराए या लीज पर लेना चाहते हैं तो उसका भी एग्रीमेंट फॉर्म होना चाहिए आपके पास। और दोस्तों, reliance petrol pump की dealership के लिए जो आपको investment करनी होगी उसकी अमाउंट होगी 20 लाख से 30 लाख रुपए तक आपको investment करनी होगी। ये जो investment होगी ये आपके एरिया लोकेशन के ऊपर डिपेंड होगी। दोस्तों, अगर आप अपनी खुद की ज़मीन के ऊपर reliance petrol pump खोलेंगे तो आपकी investment थोड़ी कम होगी। और इस reliance petrol pump की dealership को लेने के लिए इसकी सिक्योरिटी फीस भी आपको डिपॉजिट करानी होगी जो कि होगी दो लाख से तीन लाख रुपए। ये जो सिक्योरिटी डिपॉजिट होगा ये नॉन रिफंडेबल होगा। जब तक आप अपने reliance Petrol Pump को चलाएंगे तब तक आपको ये सिक्योरिटी वापस नहीं होगी और जब आप इसको बंद कर देंगे उसके बाद आपको एक साल के बाद आपको जो सिक्योरिटी है वो आपको रिटर्न हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, अब हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन में चलते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आप Reliance Petrol Pump की dealership के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो कौन सी वेबसाइट है। अब हम अपने लैपटॉप के क्रोम ब्राउज़र में ओपन करेंगे। क्रोम ब्राउज़र ओपन होने के बाद हम सर्च में टाइप करेंगे reliance petroleum और उसके बाद जो पेज ओपन होगा पहले नंबर पर लिखा होगा www.reliancepetroleum.com, इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने Reliance Petroleum की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। वेबसाइट ओपन होने के बाद एक फ्रॉड एडवाइजरी का नोटिस आ जाएगा, इसको हम क्लोज करते हैं। इसके राइट साइड में एक टोल फ्री नंबर दिया हुआ है, या तो आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या फिर उसके नीचे लिखा है कॉन्टैक्ट अस, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एक नया विंडो पेज ओपन हो जाएगा। इसमें ऑप्शन है लोकेट अ फ्यूल स्टेशन, आप सर्च कर सकते हैं फ्यूल स्टेशन कहाँ पर है और उसके बाद नीचे आ जाएगा फीडबैक, रिक्वेस्ट है कॉल बैक। आप इस पर अगर क्लिक करेंगे तो आपको कॉल बैक आ जाएगा, आप उसमें जानकारी ले सकते हैं। अदरवाइज इसमें लास्ट पर ऑप्शन है बिजनेस इंक्वायरी की, come partner with us in our journey, इसको हम नो मोर पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एक नया विंडो पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर एक फॉर्म है जिसको हम फिल करके सबमिट कर देंगे। उसके बाद आपको एक कॉल बैक आएगी जिसमें आप dealership के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। इस फॉर्म में आपका name, mobile number, email, city और स्टेट, करंट बिजनेस आप जो क्या कर रहे हैं और आपकी टर्नओवर कितनी है। अगर आप कोई मैसेज डिस्क्रिप्शन में देना चाहें तो वो भी दे सकते हैं और उसके बाद नीचे सबमिट पर क्लिक कर दें।
को सबमिट करने के कुछ दिन बाद आपको कॉल बैक या फिर मेल के द्वारा इस dealership के बारे में जानकारी दे दी जाएगी।
और इस तरीके से आप India number one reliance industry के पार्टनर बन जाएंगे और Reliance Petrol Pump की आपको dealership मिल जाएगी। और अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो ऊपर टोल फ्री नंबर है, इस पर आप कॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस video में मैंने आपको Reliance Petrol Pump के dealership के बारे में जानकारी दी है। अगर आप किसी और की dealership या फ्रेंचाइजी के बारे में पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इस video में बस इतना ही। video को लाइक करें, अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.